जय हिंद students, I am Prathamesh Ranjani और मैं आप सभी का defence wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। देखिए, CDS एक ऐसा एग्जामिनेशन है जिसमें हर साल लाखों बच्चे अपीयर होते हैं। एग्जामिनेशन को क्रैक करने का सबसे अच्छा तरीका यही होता है कि आप हर टॉपिक को बेसिक से समझें, because जब आप बेसिक को बहुत अच्छे से कवर कर लेते हैं, आपके बेसिक्स काफी मजबूत होते हैं, तो उसके बाद किसी भी तरह का प्रश्न आपके सामने आता है, किसी भी तरह का क्वेश्चन आपके सामने आता है, आप आसानी से उसका जवाब दे देते हैं। तो आज polity के हम एक ऐसे टॉपिक को पढ़ने जा रहे हैं जिसका वेटेज हर एग्जामिनेशन के अंदर ज्यादा है। मैं यहाँ पर सिर्फ CDS की बात नहीं करूंगा, CDS के साथ साथ आप NDA की बात की जाए, यूपीएससी सीएसई की बात की जाए, असिस्टेंट कमांडेंट एग्जामिनेशन सीएपीएफ की हम बात करें, हर एग्जामिनेशन के अंदर इस टॉपिक का वेटेज काफी ज्यादा है। इस टॉपिक से जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कई बार वो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, मतलब आपको एक स्टेटमेंट दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि ये किस आर्टिकल से बिलोंग करता है या ये बात कहाँ लिखी गई है, संविधान के कौन से पार्ट में ये बात कही गई है। और कई बार इसके जो क्वेश्चंस आते हैं, स्पेसिफिकली मैं CDS की बात करूंगा, CDS में इसके क्वेश्चंस इनडायरेक्टली पूछे जाते हैं। इनडायरेक्टली का मतलब ये नहीं है कि कहीं से ऐसा क्वेश्चन बन के आ जाएगा जो आपने कभी पढ़ा ही ना हो या जिसको आप समझ ही ना पाए। प्रश्न काफी आसान होता है, बहुत ईजी क्वेश्चन होता है। सिर्फ इस क्वेश्चन के अंदर ये चीज होती है कि आपने इस टॉपिक को समझा कितने अच्छे तरीके से है, मतलब आपके बेसिक्स कितने मजबूत हैं। अगर वो मजबूत है तो आप इस टॉपिक को आसानी से कर लेंगे। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है वो directive principles of state policy, जिसे हिंदी में कहा जाता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर साल आप देखेंगे एग्जामिनेशन में एक से लेके तीन तक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तीन क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, कम से कम एक क्वेश्चन तो आता ही है इससे। अब टॉपिक बहुत बड़ा नहीं है, टॉपिक छोटा सा ही है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इसे हम बहुत ज्यादा डीपली नहीं पढ़ेंगे, हाँ जितना हमारी जरूरत है उतना हम प्रॉपरली इसको समझेंगे, कि हर आर्टिकल को समझेंगे कि क्या कहा जा रहा है किस आर्टिकल के अंदर, सारी चीजों को हम समझेंगे। जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो क्वेश्चंस भी मैं आपको बता दूंगा कि किस तरह के क्वेश्चंस इसमें आने वाले हैं। तो चलिए आज के टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हमारा जो टॉपिक है वो है directive principle of state policies. आज हम डीपीएसपी पूरी तरीके से इसे कंप्लीट कर लेंगे आज के लेक्चर में। अब ये होते क्या है, directive principles of state policies, DPSP का बेसिकली मतलब है क्या? देखिए नाम से क्लियर होता है, directive principles, ये काइंड ऑफ डायरेक्शंस है, इन्हें इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस के नाम से भी जाना जाता है। ये चीज क्या है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। बेसिकली ये राज्यों के लिए, जब मैं राज्य बोल रहा हूं तो याद रखिएगा यहां पर मैं सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा हूं। यहां पर जो वर्ड स्टेट है, जो वर्ड राज्य है, वो आर्टिकल 12 में जो वर्ड राज्य है उसी के रिलेटेड है, वो उसी को डिफाइन करता है। मतलब इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट भी आ जाएगी, आपकी स्टेट गवर्नमेंट भी आ जाती है, आपकी लोकल अथॉरिटीज भी आ जाती है और अदर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस भी इसी में आ जाती है। तो जब भी कोई राज्य, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है या स्टेट गवर्नमेंट है, वो कोई कानून बनाते हैं, कोई पॉलिसी बनाते हैं, तो उस कानून और उस पॉलिसी का जो मेजर ऑब्जेक्टिव है वो क्या होता है? मेजर ऑब्जेक्टिव होता है लोगों का वेलफेयर, एक वेलफेयर स्टेट बनाना, एक ऐसा देश बनाना जहां पर सभी लोग आर्थिक रूप से सक्षम हो, सामाजिक रूप से सक्षम हो और कोई भी व्यक्ति के साथ सामाजिक बेस के ऊपर, उसकी इकोनॉमिकल कंडीशन के ऊपर डिस्क्रिमिनेशन ना किया जाए, यही मेजर मकसद होता है। इसके अलावा जितनी भी पॉलिसीज हम देखते हैं, चाहे हमारे एजुकेशन पॉलिसी हो या पेंशन को लेकर कोई पॉलिसी हो, इसका जो मेजर ऑब्जेक्टिव है वो यही होता है कि देश के अंदर जितने भी लोग रह रहे हैं समाज के अंदर, उन सभी का डेवलपमेंट हो और हमारा जो एक गोल है वेलफेयर स्टेट का, उसको हम अचीव कर लें। देखिए ये वर्ड मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ वेलफेयर स्टेट क्योंकि डीपीएसपी को वेलफेयर स्टेट के साथ ही डायरेक्टली जोड़ा जाता है। डीपीएसपी मतलब directive principle of state policies का जो मेजर गोल है वो होता है कि पूरे देश के अंदर वेलफेयर स्टेट एस्टैब्लिश करना। वेलफेयर स्टेट मतलब एक ऐसा स्टेट, एक ऐसा देश जहां पर सभी लोग खुशहाली से रहें और लोगों की भलाई के बारे में सोचा जाए। अब डीपीएसपी बेसिकली है क्या? ये सेट ऑफ गाइडलाइंस है, ये सेट ऑफ प्रिंसिपल्स है, ये कुछ रूल्स है, कुछ रेगुलेशंस है, कुछ गाइडलाइंस है बेसिकली जिन्हें फॉलो करना चाहिए राज्यों को और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी जब भी वो कोई पॉलिसी बना रहे हैं। मतलब अगर आप किसी पॉलिसी को बना रहे हैं तो आप इन गाइडलाइंस को फॉलो करिए। इसको मैं एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। मान लीजिए आप किसी चीज को, एक घर को बना रहे हैं। अब इस घर को बनाने के लिए आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, कुछ गाइडलाइंस दी जाती है कि सीमेंट ये वाली यूज करनी है, ईंट ये वाली यूज करनी है। जब आप उन गाइडलाइंस को प्रॉपरली फॉलो करते हैं तो घर बहुत अच्छा बनता है। उसी तरीके से ये कहा गया है कि जब भी केंद्र सरकार या राज्य सरकार कोई भी पॉलिसी बनाती है, कोई भी स्कीम लेकर आती है, कोई भी कानून बना रही है, तो इन इंस्ट्रूमेंट्स को फॉलो कीजिए, इन डायरेक्शंस को फॉलो कीजिए, क्योंकि अगर आप इन्हें फॉलो करेंगे तो जो भी चीज है वो एकदम परफेक्ट होगी और इसमें जो बात कही जाएगी वो वेलफेयर ऑफ पीपल के बारे में ही कही जाएगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा कि ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है, ये सेट ऑफ डायरेक्शंस है। डायरेक्शंस आप समझते हैं, हिंदी में जिसे कहा जाता है दिशा निर्देश। ये निर्देश है कि जब भी प्रिंसिपल्स, जब भी आप कोई पॉलिसी बनाएं, कोई कानून लेकर आए, कोई बिल प्रेजेंट करें, उस बिल के अंदर इन चीजों का ध्यान रखिएगा कि ये सारी चीजें वहां पर होनी ही चाहिए। अब वो सारी चीजें क्या है, क्यों है, उसको हम आगे जानेंगे, हर एक आर्टिकल के बारे में जानेंगे, पर पहले इस एग्जाम्पल को उससे समझ लेते हैं कि डीपीएसपी की जरूरत आखिर है क्यों, क्यों जरूरी है। चलिए यहाँ पर दो पिक्चर्स मैंने आपको लेकर रखे हैं। ये मान लीजिए एक नेताजी हैं, चुनाव के समय पे जब ये आपसे वोट मांगने आए तो इन्होंने आपसे काफी ज्यादा वादे किए कि हम देश के अंदर बेरोजगारी को दूर करेंगे, हम देश के अंदर महंगाई को दूर करेंगे, जो पॉलिसीज हम लेकर आएंगे वो पॉलिसीज इस तरह की होगी कि जो बुजुर्ग हैं उन्हें लाभ मिले, पेंशन स्कीम्स को लेकर आएंगे। पर जैसे ही चुनाव जीत जाते हैं, चुनाव जीतने के बाद ये अपने वादों को भूल जाते हैं और ये उस पर काम नहीं करते हैं, कुछ अलग तरीके ही बिल्स और पॉलिसीज बना रहे हैं। अब ऐसा क्या संविधान में कोई प्रावधान है या ऐसा कोई पार्ट है हमारा जो एक गाइडलाइंस दे कि कोई भी जो राज्य सरकारें हैं या जो लोग चुनकर गए हैं, बेसिकली मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स की बात कर रहा हूं और एमएलएस की बात कर रहा हूं, कि जो लोग चुनकर गए हैं, जिनकी सरकारें हैं, जब भी वो पॉलिसीज बनाएं, जब भी वो कुछ बिल्स को लेकर आए, जब भी वो कुछ कानून बनाए, तो इन निर्देशों का ध्यान रखें, इन गाइडलाइंस का ध्यान रखें। ये संविधान में होना जरूरी है। अदरवाइज क्या होगा, सेम कंडीशन होगी कि लोग वादे करेंगे बट वादों को निभाएंगे नहीं। वादों को नहीं निभाया गया तो ये चीज सही नहीं होगी, क्योंकि हम जब भी कोई वोटर किसी पार्टी को या किसी नेता को वोट देता है तो उसका मेजर ऑब्जेक्टिव ये होता है, ये जो व्यक्ति है वो देश की भलाई के लिए काम करेगा, वो ऐसी पॉलिसीज लेकर आएगा, वो ऐसे कानून बनाएगा जिससे मेरा फायदा होगा, मेरे देश का फायदा होगा। बट अगर ऐसा ना किया जाए तो ये चीज फिर टोटली गलत ही हो जाएगी। इसीलिए हमारे संविधान के अंदर एक सेट ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स को रखा गया, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को रखा गया, जिनका नाम दिया गया राज्य के नीति निर्देशक तत्व, मतलब DPSP, directive principles of state policies. सीधा सीधा मतलब यही है कि देखिए, जब भी कोई सरकार कानून बना रही है, कोई नई स्कीम लेकर आ रही है, किसी स्कीम को इंप्लीमेंट कर रही है या कोई नई चीज, कोई नया एक्ट लेकर आने वाली है, तो इन इंस्ट्रूमेंट्स का, इन इंस्ट्रक्शंस का ध्यान रख के कानून को बनाया जाए, ताकि जो कानून बने वो इस तरह का बने जो कि पूरी के पूरी तरीके से ध्यान दे वेलफेयर ऑफ पीपल के ऊपर। अब कुछ स्टैटिकल पॉइंट्स की हम बात करें उससे पहले देखिए यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिखे गए हैं। ये वही चीज़ है जो मैंने आपको बताई है कि अब ये प्रिंसिपल्स बेसिकली है क्या। जैसे मैं बता रहा हूँ कि इसमें कुछ प्रिंसिपल्स दिए गए, कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए, वो इंस्ट्रक्शंस है क्या, वो प्रिंसिपल्स क्या है। देखिए इसके लिए एक लाइन लिखी है, These principles emphasize that the state shall try to promote the welfare of people by providing them basic facilities like shelter, food and clothing. ये जो प्रिंसिपल्स हैं, इन प्रिंसिपल्स में से कई प्रिंसिपल्स ऐसे हैं जो सीधी-सीधी बात करेंगे कि इन प्रिंसिपल्स में लिखा गया है कि सीधा हमको ध्यान देना है वेलफेयर ऑफ पीपल पे, लोगों की भलाई करना है, लोगों का जो स्तर है, सामाजिक स्तर हो या आर्थिक स्तर हो, उसे समाज में ऊंचा करना है। जैसे लोगों को शेल्टर प्रोवाइड किया जाए, फूड प्रोवाइड किया जाए, क्लॉथिंग प्रोवाइड की जाए, जॉब प्रोवाइड किया जाए, अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाए एम्प्लॉयमेंट की। ये सारी प्रिंसिपल्स इसके अंदर दे के रखें, हर एक प्रिंसिपल को हम जानेंगे। पर एक पॉइंट याद रखिए, मैं फिर से इस बात को रिपीट कर रहा हूं कि जब भी वेलफेयर स्टेट की बात आएगी, वेलफेयर ऑफ पीपल की बात आएगी, सबसे पहले यहां पर नाम आएगा डीपीएसपी का, directive principles of state policies का, बिकॉज ये डायरेक्टली वेलफेयर स्टेट और वेलफेयर ऑफ पीपल की बात करता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। में जो कानून बनाए जा रहे हैं, सरकार जो कानून बना रही है या कोई स्कीम लेकर आ रही है, उन स्कीम्स के थ्रू लोगों का social level, economical level and political level के ऊपर लोगों को इनहेंस किया जाए, ताकि हमारा जो सपना है वेलफेयर स्टेट का वो पूरा हो। अब कुछ स्टैटिकल पॉइंट्स जान लेते हैं हम यहाँ पर। कुछ स्टैटिकल पॉइंट्स इस तरीके के हैं कि किस पार्ट के अंदर डीपीएसपी की बात की गई है। अब इस यहां से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है किस पार्ट के अंदर डीपीएसपी की बात की गई, तो पार्ट फोर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का डीपीएसपी की बात करता है। याद रखिएगा टोटल पार्ट्स हमारे संविधान में, जब संविधान बना था तो कितने थे, 22 थे। आज करंट में अगर मैं बात करूं तो करंट में टोटल 25 पार्ट्स हैं और पार्ट फोर डीपीएसपी की बात करता है। इससे पहले हमने देखा था कि जो हमारा फंडामेंटल ड्यूटीज है वो पार्ट फोर ए के अंदर आती है ना। तो याद रखिएगा ये पार्ट्स काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, पूछा जाता है, डायरेक्टली पूछा जाएगा किस पार्ट में डीपीएसपी की बात की गई है, तो पार्ट फोर के अंदर डीपीएसपी की बात की गई है। और हमने इस कॉन्सेप्ट को बोरो कहां से किया है, बिकॉज डीपीएसपी का जो कॉन्सेप्ट है वो भी एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि हमने दूसरी कंट्रीज से बोरो किया है। जैसे हमारे संविधान में बहुत सारे फीचर्स हमने अलग अलग कंट्रीज से बोरो करे। फंडामेंटल राइट्स की बात की जाए तो वो यूएसए का कॉन्सेप्ट है। हम अगर सिंगल सिटीजनशिप की बात करें तो वो यूनाइटेड किंगडम का कॉन्सेप्ट है। उसी तरीके से अगर हम क्वासी फेडरलिज्म की बात करें जहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा मजबूत होती है, ज्यादा स्ट्रांग होती है, कॉन्सेप्ट कनाडा का है। उसी तरीके से हमारे संविधान के अंदर जो डीपीएसपी का कॉन्सेप्ट है वो हमने आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, आयरलैंड के संविधान से लिया है। नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और आयरलैंड ने ये चीज ली थी स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन, ये भी पूछा जा सकता है आपसे, इस पॉइंट को याद रखिएगा। आयरलैंड ने ये जो चीज ली थी, जो डीपीएसपी लिया था, वो स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया। आयरलैंड ने अपने हिसाब से कुछ उसमें अमेंडमेंट करे और उसके बाद हमने जो डीपीएसपी अडॉप्ट किया है, जो कॉन्सेप्ट डीपीएसपी का अडॉप्ट किया है, वो कहां से किया है? वो आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से किया है। देखिए दोनों शब्द आ सकते हैं, यहाँ पर यह भी आ सकता है कि आयरलैंड से किया है, आयरिश किया है, तो आप याद रखिएगा दोनों चीजें सेम ही है। इसके बाद आर्टिकल 35 से लेकर आर्टिकल 51 तक डीपीएसपी की बात की गई है। जैसे हमने देखा था पार्ट थ्री के अंदर हमने देखा था कि हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो कहां से कहां तक है, वो आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक है। इसके बाद हमारा जो पार्ट फोर है जिसके बारे में आज हम पढ़ रहे हैं डीपीएसपी, वो आर्टिकल 36 से लेकर आर्टिकल 51 तक है। इसके बाद हमारा जो पार्ट फोर ए है जिसमें हमने फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करी थी, वो आर्टिकल 51 ए के अंडर आता है। तो ये चीजें मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि रिवीजन भी होता जाए। आप एक टॉपिक तो पढ़ ही रहे हैं, साथ में इस टॉपिक से रिलेटेड भी जो दूसरे भी टॉपिक्स हैं जो इसको टच करते हुए जा रहे हैं उसके बारे में भी हम पढ़ लें। देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने डीपीएसपी को सही माना, कुछ लोगों ने डीपीएसपी को सही नहीं माना। डीपीएसपी को सही क्यों नहीं माना कुछ लोगों ने? देखिए इसका सीधा सीधा आंसर ये है कि DPSPs are not enforceable by court, DPSPs are not justiciable, justiciable DPSP नहीं होते हैं। मतलब सीधा सीधा इसका मतलब ये होता है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट्स, राज्य सरकारें या केंद्र सरकारें डीपीएसपी के जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं उनको फॉलो ना करें तो उनके अगेंस्ट कार्रवाई नहीं की जा सकती। ये नहीं किया जा सकता कि अच्छा ये सरकार डीपीएसपी को फॉलो नहीं कर रही है तो चलिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस कर देते हैं, हाई कोर्ट में केस कर देते हैं सरकार के अगेंस्ट, ये नहीं किया जा सकता। That's why इसी को लेकर काफी लंबी बहस भी चली थी के अंदर, और के एम मुंशी जी की मैं यहाँ पर बात करूंगा, उन्होंने भी काफी इस चीज को अपोज किया था और कहा था कि डीपीएसपी जो है इन्हें जस्टिसेबल होना जरूरी है कि अगर राज्य इन्हें फॉलो नहीं करते हैं तो फिर क्या करना चाहिए, डीपीएसपी अगर फॉलो नहीं कर रहे हैं राज्य तो फिर ये जस्टिसेबल होना चाहिए, राज्यों की जिम्मेदारी होना चाहिए कि उन्हें फॉलो करना ही पड़ेंगे, ना कि सिर्फ एक मॉरल ऑब्लिगेशन होना चाहिए। अभी क्या है, एक मॉरल ऑब्लिगेशन है, स्टेट्स को लगता है कि उन्हें फॉलो करना चाहिए तो वो करते हैं, पर बेसिकली याद रखिएगा एक और कॉन्सेप्ट इसमें से निकल कर आता है कि डीपीएसपी को फॉलो करना ना करना वो किस पे डिपेंड करता है, वो स्टेट पे तो डिपेंड करता ही है, साथ ही साथ स्टेट्स के पास कितने रिसोर्सेस अवेलेबल है, मतलब कितना पैसा है स्टेट के अंदर। जैसे एग्जाम्पल की हम बात करें तो डेवलप्ड स्टेट्स हैं, ऐसे स्टेट्स जहां पर पैसा काफी ज्यादा है, आप देखिए वहां पर स्कीम्स बहुत सारी निकाली जाती है वहां के लोगों के डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि वहां की सरकार अपने लोगों के लिए काफी सारा पैसा खर्चा कर सकती है।
दूसरी तरफ अगर हम बात करें कि जो स्कीम्स निकाली जाती हैं डेवलपिंग स्टेट्स के अंदर, उन स्कीम्स के अंदर आप देखेंगे कि लोगों का नंबर भी ज़्यादा होता है, बिकॉज ज़्यादा लोगों को उन स्कीम्स की ज़रूरत पड़ती है और स्टेट्स के पास इतना पैसा भी नहीं होता है कि प्रॉपरली पैसा वो खर्चा कर सके। दैट्स वाई ये जो डिपेंड करता है डीपीएसपी को इंप्लीमेंट करवाना या किस लेवल तक डीपीएसपी, किस लेवल तक इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया जाएगा, वो स्टेट्स की इकोनॉमिकल कंडीशंस के ऊपर या उनके पास जो रिसोर्सेस अवेलेबल हैं उस पर ज़्यादा डिपेंड करता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि डीपीएसपी जो है वो किस चीज़ पे ज़्यादा डिपेंड करता है, तो याद रखिएगा डीपीएसपी को फॉलो करवाना स्टेट की इकोनॉमिकल कंडीशन के ऊपर ज़्यादा डिपेंड करता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, CDS एग्जामिनेशन की क्वेश्चन है, इसलिए हर एक स्लाइड में हम थोड़ा सा टाइम ले रहे हैं ताकि आप बहुत अच्छे से टॉपिक को समझ जाएं। ये नहीं होना चाहिए कि टॉपिक समझ में नहीं आया और बाद में हम एग्जामिनेशन हॉल में जाके कोई ना कोई गलती करते। तो ये पॉइंट याद रखिएगा डीपीएसपी के बारे में, डीपीएसपीज आर नॉट जस्टिसेबल, ये जस्टिसेबल नहीं होते हैं। पर ऐसा नहीं कि कोई स्टेट्स इन्हें फॉलो नहीं करता है, बहुत सारे स्टेट्स इन्हें फॉलो करते हैं। ऑब्वियसली अगर स्टेट्स डीपीएसपी को फॉलो नहीं करेंगे, पॉलिसीज बनाते टाइम इन सेट ऑफ प्रिंसिपल्स को ध्यान में नहीं रखेंगे, तो क्या होगा, आने वाले पांच साल के बाद जब फिर से इलेक्शन होगा फिर सरकार को हटा दिया जाएगा। बिकॉज लोग सरकार को चुनते क्यों हैं, ताकि एक वेलफेयर स्टेट बने, लोगों की भलाई हो। तो ये भले ही जस्टिसेबल नहीं है, पर ऐसा नहीं है कि इनको लेकर कोई कानून नहीं बनाए जा सकते। कई सारे डीपीएसपी हैं जिनके बारे में हम आगे जानेंगे और देखेंगे कि इन डीपीएसपी को लेकर भले ही डीपीएसपी जस्टिसेबल नहीं है, बट इन्हें लेकर कई तरह के कानून बनाए गए हैं। जैसे फंडामेंटल ड्यूटीज के अंदर हमने देखा था कि ड्यूटीज भले ही जस्टिसेबल नहीं है, भले ही इन्फोर्सेबल बाय कोर्ट नहीं है, इन्फोर्सेबल बाय लॉ नहीं है, बट स्टिल उनको लेकर, उनको बेस मानकर कई सारे कानून बनाए गए हैं। ओके, आगे बात करते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है और बहुत एग्जाम्स में ये पूछा गया है, CDS के अंदर ये पूछा गया है, आपके NDA एग्जामिनेशन में पूछा गया है, सीजीएल एसएससी के एग्जामिनेशन के अंदर भी पूछा गया है। बाबा साहब अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने डीपीएसपी के बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया था। बाबा साहब ने ये कहा था कि DPSP is the novel feature of the Indian constitution. अब क्वेश्चन किस तरीके से आता है, क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है कि novel feature of the Indian constitution किसे कहा जाता है, या ये पूछा जाता है कि किसने कहा था डीपीएसपी को novel feature of the Indian constitution. तो बाबा साहब अंबेडकर ने डीपीएसपी को novel feature of Indian constitution कहा था। नोवल मतलब अनूठा, एक अनूठी विशेषता है भारतीय संविधान की। क्यों अनूठी विशेषता है? बिकॉज ये राज्यों को इंस्ट्रक्शंस दे रहा है कि आपको ये चीज करनी चाहिए। तो दैट्स वाई ये चीज काफी इंपॉर्टेंट है और कई एग्जाम्स के अंदर ये पूछा भी गया है। अब देखिए जो डीपीएसपी है, ध्यान से सुनिएगा, ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। डीपीएसपी को पॉजिटिव नेचर का माना जाता है स्टेट्स की नजर में।
और जो हमारे फंडामेंटल राइट्स होते हैं उन्हें नेगेटिव नेचर का माना जाता है। नेगेटिव नेचर का क्यों माना जाता है? बिकॉज फंडामेंटल राइट्स स्टेट्स को कोई स्टेप लेने से रोकते हैं कि राज्य ये नहीं कर सकते, राज्यों को ये नहीं करना चाहिए कि आपके फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हो। दैट्स वाई फंडामेंटल राइट्स को नेगेटिव नेचर का माना जाता है। बट डीपीएसपी की बात करें तो डीपीएसपी इंकरेज करते कि स्टेट्स को ये करना चाहिए, ये चीज इंप्लीमेंट करनी चाहिए, इन प्रिंसिपल्स को फॉलो करना चाहिए। तो जो डीपीएसपीज होते हैं उन्हें पॉजिटिव नेचर का माना जाता है। याद रखिएगा, यहाँ पर अगेन वो कमेटी हमारी आती सप्रू कमेटी, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। इसने दो तरीके के राइट्स की बात करी थी। पहले राइट्स थे जस्टिसेबल जो थे हमारे फंडामेंटल राइट्स, दूसरे हमारे जो राइट्स थे वो थे नॉन जस्टिसेबल, और वो ही था हमारा DPSP, directive principle of state policy. वो डायरेक्शंस जो कि स्टेट्स को फॉलो करने चाहिए जब भी वो कोई कानून बना रहे हैं तब। ओके, तो ये पॉइंट याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, बाबा साहब अंबेडकर ने ये स्टेटमेंट दिया था। अब आगे हम बात करें कि डीपीएसपी क्या है, डीपीएसपी जस्टिसेबल है नहीं है। मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि डीपीएसपी जस्टिसेबल नहीं है। अगर स्टेट्स डीपीएसपी को फॉलो नहीं कर रहे हैं तो आप और मैं सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में नहीं जा सकते हैं कि स्टेट्स इन्हें फॉलो नहीं कर रहे हैं। याद रखिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत बार कंफ्यूजन होता है, बट डीपीएसपी जस्टिसेबल नहीं होते हैं। These are not enforceable by court, courts इन्हें इन्फोर्स नहीं कर सकती है, राज्यों को मजबूर नहीं कर सकती है कि आप डीपीएसपी को फॉलो करो या इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करो, क्योंकि मैंने बता दिया है वो स्टेट्स की रिसोर्सेज के ऊपर डिपेंड करता है कि किस स्टेट के पास कितने फाइनेंशियल रिसोर्सेस हैं, कितने ह्यूमन रिसोर्सेस हैं, कितने इकोनॉमिकल रिसोर्सेस हैं, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि कोई स्टेट कितने डीपीएसपी को कितने लेवल तक फॉलो कर पाता है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे, देखिए यहाँ पर डीपीएसपी के बारे में हमने देखा है कि आर्टिकल 36 से लेकर आर्टिकल 31 तक, आर्टिकल 51 तक डीपीएसपी की बात की गई है। अब जितनी भी आप डीपीएसपी देखेंगे, जो प्रिंसिपल्स आप देखेंगे, प्रिंसिपल्स तीन तरह के नेचर के हैं मेजरली। पहला इनका नेचर होगा सोशलिस्ट प्रिंसिपल। ये प्रिंसिपल्स कुछ इस तरीके के हैं जो कि समाज में एक लेवल ले आने की बात करेंगे, मतलब सोसाइटी के अंदर जो भेदभाव है उसको खत्म करने की बात करेंगे, सोसाइटी के अंदर एक ऐसा लेवल लाने की बात करेंगे जहां पर भी ऊंच नीच ना हो। ये सारे प्रिंसिपल्स कौन कौन से? ये आर्टिकल 38 है, 39 है, 41 है, 42 है, 43 है, 43 ए है एंड 47 है। सोशलिस्ट प्रिंसिपल ध्यान से सुनिएगा, क्या मतलब है इसका? सोसाइटी के अंदर बेसिकली भेदभाव को कम करने के लिए प्रिंसिपल्स को लाया गया है। ये वो सारे इंस्ट्रक्शंस हैं। जब आप इंस्ट्रक्शंस को पढ़ेंगे, इन गाइडलाइंस को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इन गाइडलाइंस का जो मेजर रोल है वो ये है कि सोसाइटी के अंदर जो ऊंच नीच है, भले ही जो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी है, जो सोशल इनइक्वालिटी है, उसे कम किया जा सके। इसके बाद दूसरे तरह के प्रिंसिपल्स होते हैं गांधीयन प्रिंसिपल्स। देखिए गांधीयन प्रिंसिपल्स के बारे में जब भी आएगा क्वेश्चन या गांधी जी के बारे में जब भी उनकी एक आइडियोलॉजी आएगी polity के अंदर, याद रखिएगा गांधी जी ने हमेशा एक बात की है, वो है welfare of village and promotion of village industries, इसमें कॉटेज इंडस्ट्री भी आती है। गांधी ये चाहते थे और गांधी जी का एक कहना भी था कि अगर हम अपने देश के गांवों को डेवलप कर लें, गांवों को जितना डेवलप करेंगे, गांवों का जितना विकास करेंगे, उतना हमारा देश डेवलप होता जाएगा। और ये बात सही भी थी क्योंकि हमारे देश की काफी बड़ी आबादी गाँव में रहती है। अगर गाँव को हमने डेवलप कर लिया, विलेजेस को हमने डेवलप कर लिया, वहां पर हमने स्मॉल इंडस्ट्रीज को सेटअप कर लिया, कॉटेज इंडस्ट्री को बढ़ावा दिया, तो धीरे धीरे हमारा देश ऑटोमेटिकली डेवलप हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं जब आप इन प्रिंसिपल्स को पढ़ेंगे, जैसे आर्टिकल 40, 43, 43 बी, 46, 47, 48, तो इन सारे प्रिंसिपल्स के अंदर आप ये देखेंगे कि कहीं ना कहीं प्रमोशन ऑफ कॉटेज इंडस्ट्री की बात की जाएगी या विलेज डेवलपमेंट की बात यहाँ पर की जाएगी। अब ये कंफ्यूज मत होइएगा कि 43 यहाँ पर भी है, 43 यहाँ पर भी है। बहुत सारे प्रिंसिपल्स ऐसे हैं जिसमें दोनों तरह की फिलोसॉफीज दी गई है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तीसरे हमारे होते हैं लिबरल प्रिंसिपल। लिबरल का बेसिकली मतलब होता है फ्रीडम। ये ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जो सोसाइटी के अंदर या सोसाइटी को एक लिबरलाइज करने की कोशिश करते हैं, सोसाइटी में एक फ्रीडम लाने की बात करेंगे। ये सारे प्रिंसिपल्स कौन से? 45, 44, 48, 48A, 49, 50 एंड 51, जिसके बारे में हम बात करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले डीपीएसपी में हमने देखा है कि आर्टिकल 36 से लेकर आर्टिकल 51 तक डीपीएसपी की बात की गई है, directive principles of state policies की बात की गई है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की बात की गई है। तो सबसे पहले जो आर्टिकल हमारे सामने आता है वो है आर्टिकल 36। अब आर्टिकल 36 बेसिकली क्या बोलता है, देखिए पीछे जो लिखा है आप उसे पढ़ लीजिए, बट क्या बोल रहा है मैं आपको सीधे सीधे समझा देता हूं। फंडामेंटल राइट्स जब हमने पढ़े थे, फंडामेंटल राइट्स में हमारा एक आर्टिकल था आर्टिकल 12। आर्टिकल 12 में स्टेट्स की डेफिनेशन देके रखी थी कि स्टेट का मतलब क्या होगा। आपको याद आ रहा होगा, मैंने डिटेल में बताया भी था। एक बार फिर से समझ लेते हैं। स्टेट का मतलब सिर्फ यहां पर केवल और केवल केंद्र सरकार मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट या राज्य सरकार नहीं होगी। स्टेट का मतलब यहां पर था, फिर से देख लेते हैं, स्टेट में यहां पर चार चीजें थी। पहला था हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट प्लस पार्लियामेंट भी इसमें आ गई थी। दूसरा हमारा था state government plus state legislature इसके अंदर आ गया था। तीसरा यहाँ पर हमारा था लोकल बॉडीज, लोकल बॉडीज में पंचायती राज आ गई है, आपकी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हो गई थी, और अदर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस, जैसे कि अगर हम बात करें यहाँ पर सीबीआई भी इसके अंदर आ गया था। इसके अलावा अगर बात की जाए कि हमारे जो जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है, बीएसएनएल भी इसी के अंदर आ गया था। सरकार की जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस है, कि सरकार का जहां भी शेयर है बेसिकली हम बात करें, वो सारी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस को भी इसमें लिया गया था। तो जहां जहां भी स्टेट शब्द आ रहा था उसका सीधा सीधा मतलब ये चारों होंगे, चारों चीजें स्टेट के अंदर आएगी। अब आर्टिकल 36 में सीधी बात यही कह दी गई है कि पार्ट 3 में जो स्टेट का डेफिनेशन दिया गया है, पार्ट 4 में भी स्टेट का मतलब वही होगा। मतलब डीपीएसपी में भी आप देखिए कई बार शब्द स्टेट आएगा, तो उस स्टेट का मतलब वही होगा जो कि पार्ट थ्री के अंदर है। ये सीधा सीधा आर्टिकल 36 में दिया गया है। एक और पॉइंट याद रखिएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 एक ऐसा एक्ट जिससे लगभग 60% से ज्यादा, या मैं कहूं कि 65% से ज्यादा जो कॉन्सेप्ट्स थे, जो आर्टिकल्स थे, एज it is हमने अपने संविधान के अंदर ले लिए थे। याद रखिएगा, तो जब अपने संविधान के अंदर हमने इन आर्टिकल्स को ले लिया था, उस समय इस एक्ट में एक और चीज कही थी, वो कहा गया था इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। ये इंस्ट्रक्शंस थे स्टेट्स के लिए, प्रिंसली स्टेट्स के लिए तो नहीं थे, बेटी बेसिकली जो इंस्ट्रक्शंस थे वो ब्रिटिश प्रोविंसेस के लिए थे। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है, ये इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ इंस्ट्रक्शंस आगे जाके डीपीएसपी बने हैं। तो क्वेश्चन किस तरीके का पूछा जाता है कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस किसे कहा जाता है? तो basically government of India act 1935 में कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे स्टेट्स के लिए कि वो इनको फॉलो करें, और आज क्या कहा जाता है, वही इंस्ट्रक्शंस बेसिकली डीपीएसपी के नाम से जाने जाते हैं। एग्जैक्टली वैसे के वैसे नहीं है, बिकॉज जो कॉन्सेप्ट है वो तो हमने कहां से बोरो कर लिया, आयरलैंड से बोरो किया है। बट स्टिल ऐसी एक चीज, ऐसा एक कॉन्सेप्ट हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अंदर भी था, ये पॉइंट याद रखिएगा। और आर्टिकल 36 के अंदर स्टेट का डेफिनेशन यहाँ पर प्रॉपरली दे दिया। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा आर्टिकल 36 क्या है और इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस के बारे में भी आपको समझ में आया होगा। आगे बात की जाए आर्टिकल 37 की। देखिए मैं चाहूंगा पहले आप इस आर्टिकल को पढ़ें, बिकॉज पढ़ के समझेंगे तो ज्यादा चीजें और अच्छे से क्लियर होगी। The provisions contained in this part shall not be enforceable by any court. सीधी सीधी बात कही गई है, जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि जितने भी प्रोविजंस इसके अंदर दे के रखे हैं, जो भी गाइडलाइंस दे के रखी है, जो भी सेट ऑफ प्रिंसिपल्स दे के रखे, these are not enforceable by court of law. मतलब हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है, हमारा जो हाई कोर्ट है, वो स्टेट्स को, राज्यों को फोर्स नहीं कर सकता कि आपको डीपीएसपी को फॉलो ही करना है। राज्यों के ऊपर है, मैंने बता दिया है, स्टेट्स का जो भी कंडीशन होगी, उनके जो मीन्स ऑफ रिसोर्सेस होंगे, उनकी रिसोर्सेस की उनकी जितनी कैपेबिलिटी होगी, उसके हिसाब से वो डीपीएसपी फॉलो करते हैं। तो आर्टिकल 37 डायरेक्टली ये चीज कहता है कि जो डीपीएसपीज हैं उसे केंद्र सरकार को या राज्य सरकार को मानने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट फोर्स नहीं कर सकते कि डीपीएसपी को माना ही जाए। बट, बट यहां पर एक और चीज कही गई है कि ये गवर्नमेंट की मॉरल ड्यूटी है, भले ये इन्फोर्सेबल नहीं है, बट एक मॉरल ड्यूटी है उनकी कि इन्हें अप्लाई करें। जब भी वो पॉलिसीज बनाएं, जब भी वो किसी स्कीम को लेकर आए, इन्हें अप्लाई करें। भले वो फोर्स नहीं किया जा रहा है, बट आपका ड्यूटी है, ये एक मॉरल ऑब्लिगेशन है। जैसे फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करें, फंडामेंटल ड्यूटीज भी enforceable by court of law तो है नहीं, बट आपकी और मेरी एक ड्यूटी होती है ना कि हाँ इन चीजों को हम फॉलो करें, एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारी। वैसे ही स्टेट्स की मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इन्हें फॉलो करे, जब भी स्कीम्स बनाए इन प्रिंसिपल्स का ध्यान रखे, इन चीजों को ध्यान रखे। और यही बात आर्टिकल 37 के अंदर कही गई है। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन यहाँ पर इस तरीके का पूछा जाता है कि कौन सा आर्टिकल ये कहता है कि जो डीपीएसपीज हैं these are not enforceable by any court of law. कौन सा आर्टिकल कहता है? आर्टिकल 37 कहता है। ऐसे ही सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आसान से ही क्वेश्चंस आते हैं, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाएंगे। बट इनको समझना जरूरी है, जब तक समझेंगे नहीं तब तक क्या है चीजें आपको क्लियर नहीं होगी, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब प्रॉपरली डीपीएसपी स्टार्ट होते हैं। सबसे पहला हमारा जो directive principle of state policies है वो है आर्टिकल 38। देखिए आर्टिकल 38 क्या बोलता है, ये काफी आसान सा है और ये हर स्टेट इसे फॉलो भी करता है। आप देखेंगे कि जब भी आपकी स्टेट में कोई स्कीम बन रही है या कोई नया बिल आता है, कोई नया कानून आता है, वो डीपीएसपी को ध्यान में रख के बनाया जा रहा है। भले enforceable by court of law नहीं है, बट स्टिल ये डीपीएसपी को ध्यान में रखकर ही बनाया जा रहा है। ये आप खुद फील करेंगे और मैं आपको बताऊंगा भी कि देखिए ये स्कीम जो बनी है ये इसी को लेकर बनाई गई है। देखिए जैसे आगे बात कीजिए, आर्टिकल 38 ये कहता है the state shall strive to promote the welfare of the people by securing and protecting a social order, by ensuring social, economical and political justice and by minimizing inequalities in income, status, facilities and opportunities. सीधी सीधी बात की गई है, जो बात सही भी है। जिम्मेदारी है सेंट्रल गवर्नमेंट की भी जिम्मेदारी और स्टेट गवर्नमेंट की भी जिम्मेदारी है कि अपने इस राज्यों के अंदर या पूरे देश के अंदर जितने भी लोग हैं उन्हें economical justice, political justice and social justice provide करें। सीधी बात है। आपको याद आ रहा होगा जस्टिस का जो कॉन्सेप्ट है वो हमारे प्रियम्बल के अंदर भी है। मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा कि जस्टिस का जो कॉन्सेप्ट है वो हमने कहाँ से लिया है। डीपीएसपी में भी जस्टिस की बात की गई है कि लोगों को जस्टिस मिलना चाहिए, तीनों तरह का जस्टिस यहाँ पर लोगों को मिलना चाहिए। साथ ही साथ जितने भी लोग हैं उन्हें अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाए किस चीज की, इनकम जनरेट करने की और फैसिलिटीज को पाने की। जैसे इनकम जनरेट करने की अपॉर्चुनिटी की बात की जाए तो सीधी सीधी बात की जा रही है कि यहाँ पर लोगों को रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाए जाएं। मतलब गवर्नमेंट जो है वो जॉब्स निकाले, चाहे गवर्नमेंट जॉब हो प्राइवेट जॉब्स हो, जो भी है गवर्नमेंट जो है ये इंटरवेन करे, ये सुनिश्चित करे बेसिकली कि लोगों के पास जॉब हो, उनके पास अपॉर्चुनिटीज हो, नए जॉब्स जनरेट होते रहें। इसके बाद फैसिलिटीज देने की बात की। फैसिलिटीज का बेसिकली मतलब होता है हॉस्पिटल्स बनाए जाएं, हॉस्पिटल के साथ साथ स्कूल्स बनाए जाएं, कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस बनाई जाएं जो कि लोगों के वेलफेयर के लिए काम करें। ये फैसिलिटीज लोगों को दी जाने चाहिए। जैसे एग्जाम्पल की हम बात करें कि आप कई राज्यों में आप देखेंगे, आपके राज्य में भी चीज़ आपने देखी होगी, रेलवे स्टेशन के पास रैन बसेरा होते हैं। रैन बसेरा जहां पर बहुत कम पैसे देकर आप रात बिता सकते हैं, आपको व्यवस्था की जाती है कम पैसे के अंदर। आपने देखा होगा जैसे मध्य प्रदेश की बात की जाए, दूसरे स्टेट्स की बात की जाए, एक योजना चलती है राम रोटी योजना, जिसमें क्या किया जाता है, बहुत ही कम कीमत पर, एमपी की मैं बात करूं तो पांच रुपए की कीमत पर आपको फूड प्रोवाइड किया जाता है। ऐसे आपके राज्यों के अंदर भी कोई ना कोई योजना चल रही होगी। तो बेसिकली ये क्या है, ये आपको फैसिलिटीज ही तो प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये जो स्कीम्स बनाई जाती है उसमें इन चीजों का ध्यान रखा जाए। I think अब आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसी स्कीम्स बनाई जाती है और कैसे फैसिलिटीज को प्रोवाइड किया जाता है। तो आर्टिकल 38 सीरीज यही बात करता है। अब देखिए आर्टिकल 38 के बारे में हमने क्या कहा था, देखिए मैं फिर से आपको बताना चाहूंगा ताकि चीजें थोड़ी सी आपको क्लियर यहां पर हो जाए। आर्टिकल 38 किस में आ रहा था? सोशलिस्ट प्रिंसिपल में। अब देखिए सोशलिस्ट का क्या मतलब होता है कि लोगों को एक लेवल तक लेकर आना, फैसिलिटीज प्रोवाइड करना। अब देखिए यहां पर उसी की बात की जा रही है, सोसाइटी में भेदभाव ना रहे, इनकम का लेवल लोगों का बराबर रहे, उन्हें सभी को फैसिलिटीज मिले। तो आर्टिकल 38 बेसिकली इसी की बात करता है। चलिए अब हम नेक्स्ट आर्टिकल की बात करते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल की बात की जाए तो ये आर्टिकल 39 है। देखिए आर्टिकल 39 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा इसलिए because article 39 के अंदर कुछ ऐसे पॉइंट्स दिए गए जो वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर आपसे पूछे जाते हैं। जैसे मैं पिछली ही बार की बात करूं तो एक क्वेश्चन पूछा गया था, equal pay for equal work for both man and woman, ये बात किस आर्टिकल में कही गई है? तो ये बात आर्टिकल 39 के अंदर कही गई है। अब ये आर्टिकल कहता क्या है डिटेल में हम समझते हैं, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे पॉइंट्स दे के रखे हैं जो सोसाइटी की किसी ना किसी प्रॉब्लम को सुधारने के लिए, मतलब सोसाइटी की कोई प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम के ऊपर कुछ पॉलिसीज बनाई जानी चाहिए ताकि उस प्रॉब्लम को खत्म किया जा सके। ये सारी चीजें इस आर्टिकल में बताई गई। बेसिकली आर्टिकल बात करता है the state shall in particular direct it policies towards securing. State जो है, जो राज्य है, जो केंद्र सरकार है, जब भी वो पॉलिसीज बनाए तो कुछ इन पॉइंट्स की तरफ या इन एरियाज की तरफ उनको ध्यान देना है। अब वो एरियाज क्या क्या है, जैसे पहला और इंपॉर्टेंट एरिया है equal pay for equal work for both man and woman, कि मैन और वुमन अगर दोनों सेम जॉब के अंदर है, महिलाएं और पुरुष दोनों सेम जॉब के अंदर है, तो उनके जो वेजेस हैं वो भी सेम होना चाहिए, अलग अलग नहीं हो सकते। आज भी बहुत सारी जगह ऐसी है जहां पर मैन एंड वुमन के साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, वेजेस अलग अलग होते हैं, तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए। अब इसे इंश्योर कैसे किया जाता है? देखिए इसे इंश्योर किया जाता है अलग अलग तरह के कानून बना के, अलग अलग तरह की पॉलिसीज बना के। जैसे लेबर लॉ की हम बात करें, मिनिमम वेजेस एक्ट की बात कर ली जाए। अब क्या होता है मिनिमम वेजेस के अंदर, चाहे महिला हो या पुरुष हो, कम से कम इतने पैसे तो देनी होंगे। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। अब एक सवाल आपके मन में उठ रहा होगा कि क्या ये जो पॉलिसीज बनाई जा रही है ये सिर्फ गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस के लिए बनाई जाती है? मतलब अगर बात की जा रही है कि equal pay for equal work, तो क्या है सिर्फ सरकारी जॉब में होगा? ऐसा नहीं है। यहाँ पर जब भी बात की जाती है तो ओवरऑल कंट्री की बात की जा रही है, because सरकार जो पॉलिसी बना रही है वो सिर्फ किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के लिए नहीं बनाती, वो तो पूरे देश के लिए बना रही है। यहाँ पर पूरे देश के ऊपर ये चीज इंप्लीमेंट हो, इस तरह के कानून बनाए जाने चाहिए, इस तरह की पॉलिसीज बनाए जानी चाहिए और फिर वो पॉलिसीज बनती भी है। इसी तरीके से right to adequate means of livelihood for all citizens, यहाँ पर बेसिकली बात की जा रही है एम्प्लॉयमेंट की, कि देश के जितने भी लोग हैं उनके पास जीने के संसाधन होने चाहिए। जीने के संसाधन कब होंगे? जब उनके पास जॉब होगा, पैसा होगा। अब इसके लिए सरकार अलग-अलग तरह की एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स निकालती है, स्किल डेवलपमेंट स्कीम्स निकालती है, वो इसी के तहत निकाली जाती है। देखिए जो इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, मैं उस पर स्टार लगाऊंगा इस साइड, ताकि आप इन पॉइंट्स को ज्यादा अच्छे से ध्यान में रखें। इसके बाद हम बात करते हैं children, childhood and youth shall not be exploited and children are given opportunities and facilities to develop in a healthy manner. कि बच्चे हैं, यूथ है, चिल्ड्रन से उनका एक्सप्लॉयटेशन नहीं होना चाहिए और उन्हें हेल्दी मैनर के अंदर डेवलप होने का चांस यहाँ पर मिलना चाहिए। मतलब यहाँ पर चाइल्ड एक्सप्लॉयटेशन की बात की गई है कि किसी भी तरीके से उन्हें एक्सप्लॉइट नहीं किया जाना चाहिए। जैसे चाइल्ड लेबर लॉज बनाए जाते हैं, के थ्रू बच्चों के एक्सप्लॉयटेशन को रोका जा रहा है, ये उसी की बात कर रहा है। इसके अलावा health and strength of workers, man and woman and the tender age of children are not abuse, जो कि हेल्थ है, वर्कर से कोई वर्कर कहीं पर काम कर रहा है, उसकी हेल्थ के साथ, चाहे वो मैन हो वुमन हो या बच्चे, उनकी हेल्थ के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाना चाहिए। मतलब कड़े कानून बनाए जाने चाहिए। जैसे एग्जाम्पल की बात की जाए, कोई एक ऐसी फैक्ट्री है जहां पर बड़ा हजार्डियस काम हो रहा है, बहुत सारी ऐसी फ्यूम्स उड़ती है जो कि बड़ी खतरनाक है। अब सरकार एक कानून लेकर आ जाएगी कि जो भी वर्कर्स इन फैक्ट्रीज में काम कर रहे हैं, जितने भी इन फैक्ट्रीज के मालिक हैं, उन्हें सारे वर्कर्स को एक प्रॉपर किट देना होगा, प्रॉपर मास्क देना होगा, ताकि मास्क और किट के कारण उनकी हेल्थ पे गलत असर ना पड़े। तो इस तरह के कानून इसके थ्रू लाए जा सकते हैं, पॉलिसीज बनाई जा सकती है। इसके बाद citizens are not forced by economic necessity to enter avocations and unsuited to their age और स्ट्रेंथ। मतलब किसी की इकोनॉमिकल मजबूरी के ऊपर उसे उस तरह के कामों में नहीं धकेलना चाहिए जो उसके लिए सूटेबल नहीं है, उसकी एज के लिए सूटेबल नहीं है। इसके बाद the ownership and control of material resources shall be organized in a manner to serve the common good. ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया है। देखिए कि जो ओनरशिप और कंट्रोल है मटेरियल, जितने भी रिसोर्सेज हैं हमारे यहाँ पर, मटेरियल रिसोर्सेज हैं, उनकी ऑनरशिप को एक ही जगह पर नहीं देना है, ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर करना है। मतलब ये नहीं किया जा सकता है कि पूरे देश में अगर शॉप है, शूज कोई बेच रहा है तो वो एक ही कंपनी बेच रही हो। मतलब बेसिकली मैं सिर्फ ये समझाना चाह रहा हूं कि जो भी मटेरियल रिसोर्सेस हैं वो सिर्फ किसी एक पर्सन के हाथ में नहीं देना है, एक ऑर्गेनाइज वे के अंदर उनका डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर किया जाना चाहिए जो कि कॉमन गुड के लिए यहाँ पर हो, उसी की बात यहाँ पर की गई है। तो ये पॉइंट थोड़ा सा आप याद रखिएगा। नेक्स्ट आगे हम बात करें, अब इसके बाद आर्टिकल 39 ए बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि पहले नहीं था, बाद में जोड़ा गया है। जी हाँ, फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 का, इसे लघु संविधान या मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। अभी तक जितने लेक्चर्स पढ़े आई थिंक समझ में आ गया होगा कि इसे लघु संविधान कहते क्यों है। कितनी बार ये आ गया, कितनी बार हमने पढ़ा, प्रियम्बल के अंदर हमने पढ़ लिया है इसको, प्रियम्बल में भी तीन नए शब्द जोड़े थे, इसके बाद बहुत सारी जगह हमने पढ़ा और अब डीपीएसपी के अंदर भी आ गया। तो डीपीएसपी के अंदर भी इसने तीन नए आर्टिकल जोड़े हैं, जिसमें पहला है 39 ए। देखिए बात क्या करता है, ये बात करता है equal justice and free legal aid की। अब ये है क्या, देखिए नोट्स यहाँ पर है या बाद में पढ़िएगा, पर चीजें समझिए पहले कि equal justice and free legal aid होता क्या है।
सबसे पहले हम बात करते हैं इक्वल जस्टिस, कि सभी को समान न्याय मिलना चाहिए। समान न्याय का मतलब ये होता है, मान लीजिए कोई ऐसा व्यक्ति जिसकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है, वो बहुत गरीब है, अब ऐसा व्यक्ति उसके ऊपर उसने कोई गुनाह कर दिया है या गलती से उसे किसी केस में फंसा दिया गया, अब वो पर्सन फाइनेंशियली इतना स्टेबल नहीं है कि वो न्याय पा सके, बिकॉज न्याय अगर उसको पाना है तो ये जरूरी नहीं है कि उसके पास पैसा हो, पर ये तो जरूरी है कि अपना पक्ष रखने के लिए वो किसी अच्छे वकील को हायर कर सके, कोई अच्छा वकील उसका पक्ष रखे। अगर ये चीज हुई तो फिर तो ये हो गया कि इक्वल बेसिस के ऊपर जस्टिस मिल रहा है, क्योंकि गरीब आदमी तो अच्छा वकील कर ही नहीं सकता, वो तो वकील ही नहीं कर सकता, तो क्या किया जाए। दैट्स वाई इस आर्टिकल को ऐड किया गया जिसमें फ्री लीगल एड की बात की गई थी कि मुफ्त में कानूनी सहायता मिले। देखिए क्या होता है, कई बार बहुत सारे हमारे सोसाइटी में ऐसे गरीब लोग होते हैं जिन्हें कानून के बारे में नहीं पता होता है, उन्हें कानूनी सलाह भी दी जाती है कि अगर आपका केस इस तरीके का चल रहा है या अगर आपके ऊपर ये इल्जाम लगाए तो आपको ये करना चाहिए, बिकॉज वो पढ़े लिखे नहीं होते, उन्हें नहीं पता होता है कि उन्हें क्या करना चाहिए। तो ये चीज भी इसके अंदर आती है, फ्री लीगल एड, इसमें लीगल एडवाइस भी आती है। साथ ही साथ ऐसा कोई व्यक्ति जो कि किसी एडवोकेट को अफोर्ड नहीं कर सकता है तो सरकार अपनी तरफ से उसे वकील देती है, उसे एडवोकेट देती है, ये इसकी बात भी करता है। तो याद रखिएगा कि अगर कोई व्यक्ति है जिसके पास पैसे नहीं है, कोर्ट में उसका केस चल रहा है, तो आपने देखा होगा सरकारें अपनी तरफ से उसे वकील देती है ताकि वो अपना पक्ष रख सके, ताकि फाइनेंशियल बेसिस के ऊपर कोई भी व्यक्ति न्याय से वंचित ना रहे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्लोज है और इसे ऐड किया गया था फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1976 के द्वारा। और यहाँ पर जो बात की गई है पर्टिकुलरली वो बात की जाती है यहाँ पर इक्वल जस्टिस, समान न्याय एंड फ्री लीगल एड, ताकि क्या है, एक फ्री लीगल एड को भी देना बहुत जरूरी है हमारे देश में, क्योंकि समाज में आज भी गरीबी इतनी ज्यादा हो गई है कि लोगों के पास इतना पैसा नहीं होता है कि वो इवन लीगल एडवाइस के लिए पैसा दे सके किसी को। मान लीजिए कोई पर्सन है, उसके घर के ऊपर किसी ने कब्जा कर लिया है या जमीन का विवाद चल रहा है, गरीब आदमी उसको नहीं पता कि क्या किया जाए ऐसे केस में। अब वो किसी वकील के पास जाएगा कि वकील साहब मुझे ये करना है, मेरे ऊपर ये केस हो रखा है या मेरे फैमिली का डिस्प्यूट चल रहा है, मैं क्या करूं। वकील साहब एक तगड़ी फीस मांगेंगे, उसके पास नहीं है पैसा, कहां से वो देगा। ऐसे लोगों के लिए समाज में जो बहुत ज्यादा है इनका नंबर, ऐसे लोगों के लिए इस आर्टिकल को, या मैं सीधी सीधी बात करूं बेसिकली प्रॉपरली एक क्लॉज को ही लेकर आया गया और इस आर्टिकल के अंदर सीधा सीधा कह दिया गया कि अब ये राज्यों की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वो लीगल एड प्रोवाइड करे लोगों को, और गवर्नमेंट इस पे काम करती भी है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी काम करती है, स्टेट गवर्नमेंट भी काम करती है। कहीं आपको ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस मिल जाएंगे, कहीं ऐसे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस भी मिलेंगे जो लोगों को फ्री में, मुफ्त में कानूनी सलाह भी देते हैं और लोगों को कई बार फ्री लीगल एड भी प्रोवाइड करते हैं। तो ये इसी की बात कर रहा है। आगे बढ़ते हैं हम।
इसके बाद आर्टिकल 40 काफी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इस पे स्टार बना रहा हूं, याद रखिएगा, ये पूछा जा गया है, बहुत बार पूछा गया है। ये बात करता है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत की, पंचायत के ऑर्गेनाइजेशन की ये बात करता है। हालांकि डीपीएसपी के अंदर था तो शुरुआत से संविधान में है, डीपीएसपी शुरुआत से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है। जैसे फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करें वो तो बाद में ऐड की गई थी, पर डीपीएसपी की बात की जाए वो शुरुआत से ही हमारे संविधान में है। पर डीपीएसपी में एक कमी यह है कि these are not enforceable by court of law, court इन्हें इन्फोर्स नहीं कर सकती है। अब पंचायती राज आर्टिकल 40 के अंदर थी तो सही, पर कोर्ट इसे इन्फोर्स कर सकती थी क्या? नहीं कर सकती है। तो याद रखिएगा, इसीलिए फिर हम कौन सा एक अमेंडमेंट लेकर आए, हम लेकर आए सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1992। उसके द्वारा हमने ग्यारहवां शेड्यूल जोड़ा संविधान में और पंचायती राज को एक संवैधानिक दर्जा दिया जो जरूरी भी था। अब यहां पर पहले हम बात कर रहे हैं तो आर्टिकल 14 बात करता है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत की। क्या कह रहा है? The state shall take steps to organise village panchayat and endow them with such powers and authority as may be necessary to enable them to function as units of self government. जब भी पंचायत राज की बात की जाएगी, लोकल बॉडीज की बात की जाएगी, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? मेन ऑब्जेक्टिव होता है सेल्फ गवर्नेंस, कि लोकल लेवल के ऊपर भी लोग गवर्न करें यहाँ पर, तो सेल्फ गवर्नेंस की बात की जाती है। पर सीधी बात है, यहाँ पर ये कह तो दिया गया था कि राज्यों को एक करना चाहिए, स्टेप्स लेना चाहिए कि पंचायती राज को सेटअप किया जाए, उन्हें पावर देना चाहिए ताकि सेल्फ गवर्नमेंट का जो सपना है वो पूरा हो सके। बट ऑब्वियसली डीपीएसपी इन्फोर्सेबल नहीं थे, तो इनका कोई फायदा हो नहीं रहा था, इसीलिए सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट को लेकर आना पड़ा। याद रखिएगा, हर चीज का एक रीजन होता है कि अगर क्वेश्चन पूछा जाए आपसे कि ऑलरेडी डीपीएसपी में पंचायती राज था तो फिर क्यों ग्यारहवें शेड्यूल को लेकर आना पड़ा, तो इसका आंसर ये होगा। क्लियर है? ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल 41। आर्टिकल 41 के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट चीजें देके रखी है, जैसे कि ये बात करता है the state shall within the limits of its economic capacity. देखिए सीधा सीधा लिखा है, राज्य अपनी इकोनॉमिक कैपेसिटी के अनुसार, जितनी इकोनॉमिक कैपेसिटी उनकी है, जरूरी भी है कि अगर स्टेट्स के पास पैसा ही नहीं होगा, स्टेट्स के पास फंड ही नहीं होगा, इकोनॉमिक हालत स्टेट की खराब होगी, तो लोगों के वेलफेयर के लिए कैसे काम पर आएगी। इसलिए मैंने पहले भी आपको कहा है कि जो डीपीएसपी है वो कितने लेवल तक कोई राज्य फॉलो कर रहा है या कितने लेवल तक सेंट्रल गवर्नमेंट फॉलो करती है, ये डिपेंड करता है उसकी इकोनॉमिक कंडीशन पर और कितने रिसोर्सेस अवेलेबल है वहां पर, उस दोनों चीजों पे डिपेंड करता है। अब यहाँ पर ये बात कर रहा है कि जो मेजरली तीन चीजें हैं उसकी ये बात करता है कि पहले तो राइट टू वर्क को सिक्योर करे कि लोगों के पास जॉब हो, हर व्यक्ति के पास काम हो, राइट टू वर्क को सिक्योर करे। हालांकि ये कोई फंडामेंटल राइट तो है नहीं हमारा, राइट टू वर्क काम करने का अधिकार फंडामेंटल राइट नहीं है, नोट कर लीजिएगा, ये डीपीएसपी के अंदर मेंशन किया गया है। इसके बाद राइट टू एजुकेशन, आरटीई की अगर मैं बात करूं तो राइट टू एजुकेशन तो हमारा फंडामेंटल राइट भी है। ट्वेंटी फर्स्ट याद रखिएगा, ट्वेंटी वन ए आर्टिकल के अंदर हमारा आरटी की बात की है, राइट टू एजुकेशन की बात की गई। कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था? 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2002, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के द्वारा आरटीई मतलब राइट टू एजुकेशन को लेकर आया गया था। बट डीपीएसपी में भी बात की गई है, क्योंकि आर्टिकल 21 ए तो बाद में आया है ना, 2002 में आया है ना, उससे पहले कहाँ था? उससे पहले यहाँ पर डीपीएसपी में राइट टू एजुकेशन की बात की गई थी कि राज्यों को ये करना चाहिए कि जो भी बच्चे हैं उनको एजुकेशन का अधिकार दे, उनको एजुकेशन प्रोवाइड करे, इस तरह की पॉलिसीज बनाए, इस तरह की स्कीम्स बनाए। आगे हम बात करें right to public assistance in case of public assistance उन्हें दिया जाना चाहिए किस केस के अंदर? अनएम्प्लॉयमेंट के अंदर। जैसे अगर बात की जाए बेरोजगारी भत्ता, कुछ राज्य देते हैं हमारे यहाँ पर, बहुत ज़्यादा राज्य नहीं है जो अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी भत्ता आपको देते हैं, बहुत कम राज्य ऐसे हैं कि जो बेरोजगार हैं उन्हें कुछ ना कुछ पैसे हर महीने प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा ओल्ड एज मतलब पेंशन की बात की जा रही है, ओल्ड एज होम्स की बात की जा रही है कि जो ओल्ड हैं, जो बुजुर्ग हैं, उन्हें पेंशन दी जाए, ओल्ड एज होम में उनका प्लेस सिक्योर किया जाए। सिकनेस एंड डिसेबलमेंट, जो व्यक्ति हमारे देश में डिसेबल्ड है, जो बीमार हैं, उनके फायदे के लिए काम किए जाएं। जैसे आप देखते होंगे कि सरकार की तरफ से बहुत सारी स्कीम चलती है कि अगर किसी पर्सन को कोई बहुत बड़ी बीमारी है तो सरकार किसी स्कीम के तहत उसका इलाज करवाती है, वो इसी के तहत हो रहा है बेसिकली, वो डीपीएसपी के अंदर लिखा है, इसीलिए ये चीज़ हो रही है क्योंकि डायरेक्शन से पॉलिसीज बनाई जानी है। पॉलिसी कौन सी है? वेलफेयर स्टेट के लिए बना रहे हैं। अब किसी स्टेट में अगर किसी केंद्र के अंदर भी मैं बात करूं, लोगों की हेल्थ ठीक नहीं है, डिसेबल्ड है, तो उनके वेलफेयर का ध्यान कौन रखेगा? उनके वेलफेयर का ध्यान भी सरकार ही रखेगी। इसके बाद and other cases undeserved want, ऐसे लोग जो कि अनडिजर्व्ड हैं उन लोगों के लिए भी कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी क्रिएट करनी चाहिए, ऐसी पॉलिसीज बनाते रहनी चाहिए। तो मेजरली इसकी बात की गई है आर्टिकल 41 के अंदर। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट आर्टिकल तो बहुत ज्यादा नहीं है, डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाते हैं, बट आपको समझना पड़ेगा, समझना जरूरी है क्योंकि जितना मजबूत आपका बेसिक होगा, बेस जितना मजबूत होगा, आपकी जो बिल्डिंग है, आपकी जो इमारत है नॉलेज की, वो उतनी ही बड़ी खड़ी हो पाएगी उस पर। तो ये बेसिक को ध्यान रखिएगा। आगे हम बात करें आर्टिकल 42 बात करता है the state shall make provisions for securing just and human conditions. याद रखिएगा दोनों के बारे में हम बात करेंगे, just and human conditions, work and maternity relief. देखिए दो पॉइंट्स यहां पर बताए गए हैं, पहला है जस्ट एंड ह्यूमन कंडीशंस। यह आर्टिकल बेसिकली उन लोगों के बारे में बनाया गया है, उन लोगों के लिए बनाया गया है जो कि काम करते हैं, हमारी वर्किंग पॉपुलेशन के लिए, कि हमारे देश में जो भी लोग काम कर रहे हैं किसी जगह पर, वो जिस कंडीशन में काम कर रहे हैं वो ह्यूमन कंडीशंस होना चाहिए, अच्छी कंडीशंस होना चाहिए। ऐसी कंडीशंस नहीं होना चाहिए कि कंडीशंस बड़ी खराब है और स्टिल लोग काम कर रहे हैं। जैसे हम बात करेंगे कि रशिया के अंदर काफ़ी पहले जब रशियन रेवोल्यूशन की हम बात करें, उस समय पर आपको पता होगा कि एक ही कमरे में पंद्रह पंद्रह लोगों को रखा जाता था, खाना ठीक से नहीं दिया जाता था, अठारह अठारह घंटे काम करवाया जाता था, जो कि ह्यूमन कंडीशन नहीं थी। कोई इंसान इन कंडीशंस में काम नहीं कर सकता है। तो बेसिकली उसी की बात की गई है कि राज्यों को, केंद्र सरकारों को ऐसे कानून बनाने चाहिए ताकि जस्ट एंड ह्यूमन कंडीशंस को इंश्योर कर सकें। कानून बनाना चाहिए ऐसा कि कोई भी कंपनी जो है वो इस तरह की कंडीशंस में लोगों से काम नहीं करवा सकती है। नौ घंटे से ज़्यादा कोई काम नहीं करवा सकती है। अगर ज़्यादा काम करवाया जाएगा तो ओवर टाइम पे करना पड़ेगा। किसी को भी फोर्सफुली काम नहीं करवाया जा सकता है। तो इस तरह की जो पॉलिसीज बनाई जाती हैं, जो बनती भी हमारे देश में, वो इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग बनाई जा रही है। दूसरा यहाँ पर बात की गई मैटरनिटी रिलीफ की। आपने सुना होगा मातृत्व अवकाश के बारे में। अगर कोई महिला, कामकाजी महिला है, जब वो प्रेग्नेंट होते हैं तो अगर वो प्रेग्नेंट है उस समय पर उन्हें जॉब से निकाला नहीं जा सकता है कि वो प्रेग्नेंट हो गए, काम नहीं कर पाएंगे तो जॉब से निकाल दिया, ये नहीं किया जा सकता है। मैटरनिटी रिलीफ को लेकर यहाँ पर कई कानून बनाए गए हैं, जैसे एक लॉ की मैं बात करूंगा, द मैटरनिटी बेनिफिट्स एक्ट, जो कि 1961 के अंदर आया था। इसमें भी कई सारे क्लॉज थे, कई सारे अमेंडमेंट भी किए गए हैं, अपडेट भी हो गया है। तो ये क्यों बनाए गए हैं? ताकि इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग जिस डीपीएसपी की जिस डायरेक्शन की बात की गई है उस डायरेक्शन को फुलफिल किया जा सके। जस्ट एंड ह्यूमन कंडीशंस की बात की गई है, साथ ही साथ मैटरनिटी रिलीफ की बात की गई है। याद रखिएगा, क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि किस आर्टिकल में बेसिकली क्या पूछा गया है। आगे बात करते हैं हम आर्टिकल 43। देखिए आर्टिकल 43 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टिल अगर हम सारे आर्टिकल्स पढ़ रहे हैं तो इसको पढ़ना भी जरूरी है, एक बार इसको पढ़ लेते हैं। इसमें दो पॉइंट्स काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए दो पॉइंट्स की अगर बात की जाए, पहला है ensuring a decent standard of life and full enjoyment of leisure and social and cultural opportunities, और secure a living wage and decent standard of living and social and the cultural opportunities for all workers. Basically ये बात की जा रही है उन वर्कर्स के लिए कि उनके जो वेजेस हैं, अगर कोई व्यक्ति काम कर रहा है उनका वेजेस डिसेंट होना चाहिए। आप ये नहीं करना चाहिए कि आप बहुत कम पैसा दे रहे हैं उस व्यक्ति को, बहुत काम कराया जा रहा है, उसके जो वेजेस हैं वो थोड़े से डिसेंट होना चाहिए और उसे सोशल रूप से, कल्चरल रूप से डेवलप होने की अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। तो इस बारे में इस आर्टिकल में बात की गई है, बट स्टिल मैं बोलूंगा कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है, तो बहुत डीपली मत इसको पढ़िएगा। हमारे लिए जो आर्टिकल इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिए हैं। अब ये आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 43 ए। ये बात करता है यहाँ पर the state shall take steps to secure the participation of workers in the management of industries. देखिए क्या है, इसके बारे में हम डिटेल से बात करें। इससे पहले इसे भी फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। जैसा कि मैंने आपको बताया कि तीन चीजें जोड़ी गई है, उसमें एक ये भी आता है। इस आर्टिकल को भी फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। ये आर्टिकल बोलता क्या है, जितने भी इंडस्ट्रीज हैं, आपने इंडस्ट्रीज में देखा होगा वर्किंग वर्कर यूनियंस होती है, बोर्ड ऑफ मेंबर्स होते हैं, बोर्ड ऑफ मेंबर्स के अंदर कई एम्प्लॉयज को भी जगह दी जाती है। तो बेसिकली ये आर्टिकल ये कहता है कि मैनेजमेंट के अंदर भी जो लोग काम कर रहे हैं कंपनी में, उन्हें मैनेजमेंट के अंदर भी जगह दी जाए, इस चीज को प्रमोट करना चाहिए, ताकि मैनेजमेंट के अंदर जब जो लोग काम कर रहे हैं वही जब मैनेजमेंट के अंदर जाएंगे तो उनको पता होगा कि जो लोग काम करते हैं उनकी समस्या क्या आती है, वो क्या-क्या चीज़ें फेस करते हैं। ताकि इसका जो मेजर मकसद था इस आर्टिकल का वो ये था कि जो लोग काम कर रहे हैं, जो वर्किंग पॉपुलेशन है, जो ग्राउंड लेवल पर काम कर रही है, उनकी वेलफेयर की बात की जाए, ताकि मैनेजमेंट के अंदर भी जब उन्हीं में से उठकर कोई जाता है तो उनकी प्रॉब्लम्स को वो सही तरीके से समझ सकता है। और आर्टिकल 43 ए में इसी के बारे में बात की गई है। इसके बाद एक और आर्टिकल है हमारा आर्टिकल 43 बी, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये बात करता है to promote voluntary formation, autonomous functioning and democratic control and professional management of cooperative societies. यहां पर ये बात की जा रही है कोऑपरेटिव सोसाइटीज को डेवलप करने की, कि जितनी भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं उनको लेकर उनको रेगुलेट करने के लिए राज्यों को कानून बनाने चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट के साथ साथ सेंट्रल को भी कानून बनाने जाने बनाने चाहिए, ताकि कोऑपरेटिव सोसाइटीज प्रॉपर रूप से डेवलप हो सके, प्रॉपर उसका फंक्शन हो सके। बट इतना इंटरवेन भी नहीं करना है कि सरकार पूरी तरीके से इन कोऑपरेटिव सोसाइटीज के मैनेजमेंट में इंटरफेयर कर रही है, इंटरवेन कर रही है, ये नहीं किया जा सकता है। हाँ, बट एक तरीके से आप उनको मैनेज कर सकते हैं, उनके मैनेजमेंट के अंदर थोड़ा सा ध्यान देना है ताकि एक सिस्टमेटिक वे के अंदर कोऑपरेटिव सोसाइटीज हमारे देश में डेवलप हो सके। जैसे अमूल की बात करेंगे, अमूल बहुत अच्छी कोऑपरेटिव सोसाइटी के रूप में हमारे देश में डेवलप हुई है। इसका फायदा बहुत सारे लोगों को होता है क्योंकि कई लोग कोऑपरेटिव सोसाइटी की सहायता से अपना इकोनॉमिकल लेवल भी बहुत मजबूत कर लेते हैं। ओके, आगे बात करते हैं। इसके बाद आर्टिकल 44 काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम्स में पूछा गया है बिकॉज ये आर्टिकल बात करता है यूनिफॉर्म सिविल कोड की, यूसीसी की बात करता है, समान नागरिक संहिता की बात करता है। देखिए समान नागरिक संहिता होती क्या है, एग्जाम्पल के तौर पे बात की जाए कि हमारे देश में जितने भी क्रिमिनल लॉज हैं, ऐसे लॉज जो कि क्राइम को लेकर बने गए हैं। अब देखिए एग्जाम्पल की अगर मैं यहाँ पर बात करूं कि किसी व्यक्ति ने अगर चोरी की है तो उसे कितने साल की सजा दी जाएगी, फिक्स होता है। आप किसी भी राज्य के अंदर आप जाएंगे तो क्रिमिनल लॉज आईपीसी के सेक्शंस वो फिक्स हैं, सभी के लिए समान होते हैं। धर्म जाति के आधार पर ये नहीं होता कि सजा को कम कर दिया जाता है बढ़ा दिया जाता है, सेम ही रहते हैं। बट उसी की दूसरी तरफ अगर हम सिविल लॉज की बात करें, पर्टिकुलरली मैं फैमिली लॉ की बात करूं या मैरिज लॉज की बात करूं, वो हर धर्म के अलग अलग होते हैं। जैसे हिंदू मैरिज एक्ट अलग है, मुस्लिम मैरिज एक्ट अलग होता है। तो यहाँ पर ये सारे कानून भी जिस तरीके से क्रिमिनल लॉज पूरे देश में समान है, उसी तरीके से ये सारे कानून भी समान होने चाहिए। इसी की बात की गई है यूसीसी के अंदर, यूनिफॉर्म सिविल कोड के अंदर की बात की गई है। अब देखिए क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, क्वेश्चन डायरेक्टली आता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में कौन सा आर्टिकल बात करता है। याद रखिए आर्टिकल 44 यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बात करता है ना। क्लासेस के अंदर मैंने बहुत डिटेल में आपको इसको समझाया।
को लेकर जो पर्टिकुलर अभी कुछ समय पहले केस था दिल्ली हाई कोर्ट का, उसके बारे में भी हमने बात करी थी। तो बहुत इंपॉर्टेंट केस है और इंपॉर्टेंट कानून भी है। मुझे आप कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा कि कौन से स्टेट्स के अंदर यूसीसी को एप्लीकेबल कर दिया गया है या कौन से स्टेट्स में यूसीसी को एप्लीकेबल करने की बात की जा रही है जोर शोर से, ये बताइएगा मुझे, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आर्टिकल 44 याद रखिएगा, यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करता है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इसको लेकर कई बार बहस भी हो रही है, लोगों के विचार अलग अलग भी हैं, बट स्टिल ये कर्तव्य है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का भी कर्तव्य है और स्टेट गवर्नमेंट की भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है कि यूसीसी को प्रमोट करें वो, ये बहुत जरूरी है। आगे हम बात करते हैं, इसके बाद article 45, the state shall endeavour to provide early childhood care and education for all children under until they complete the age of 6 year. काफी इंपॉर्टेंट है ये बच्चों की एजुकेशन को लेकर है कि जो स्टेट है हमारी, राज्य सरकारें, केंद्र सरकारें हैं, उन्हें ये इंश्योर करना है कि बच्चों को चाइल्डहुड केयर मिले, बच्चों का सही तरीके से रखरखाव किया जाए, उन्हें न्यूट्रिशियस फूड भी मिले और प्रॉपरली उनका एजुकेशन कंप्लीट किया जाए जब तक वो छः साल तक के हैं। मतलब छः साल तक के जब तक वो हो रहे हैं तब तक उनकी एजुकेशन की जिम्मेदारी यहाँ पर स्टेट्स की होनी चाहिए। ये इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दिया गया है और ऐसा होता भी है। और उसके बाद आप देखेंगे सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स की बच्चों को जो एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है वो आरटीई के अकॉर्डिंग प्रोवाइड की जा रही है। मतलब अब ये क्या बन गया, उनका फंडामेंटल राइट बन गया है। तो यहाँ पर बेसिकली जब तक छह साल तक कंप्लीट नहीं कर रहे हैं ये डीपीएसपी में आ जाता है और छह से चौदह किसमें आ जाता है, इनके फंडामेंटल राइट के अंदर आ जाता है। तो बहुत अच्छी चीज है। सीधी सी बात यहाँ पर एजुकेशन की की गई है। आर्टिकल कौन सा? आर्टिकल 45 है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है क्योंकि जहां पर भी चाइल्ड एजुकेशन की डायरेक्टली बात कर ली जाती है वो आर्टिकल अपने आप बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो याद रखिएगा ये जो आर्टिकल है वो कौन से आर्टिकल 45 है। चलिए अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। इसके बाद है आर्टिकल 46। आर्टिकल 46 बात करता है the state shall promote education and economic interest of the weaker section of the people. ठीक है, पर्टिकुलरली बात की जा रही है यहाँ पर weaker section of the people की, particularly schedule caste, schedule tribes and other weaker section. समाज के जो अदर वीकर सेक्शंस हैं उनकी बात की जा रही है, जैसे शेड्यूल ट्राइब्स की बात की जाए, शेड्यूल कास्ट की बात की जाए, वहां पर जितने भी लोग हैं उनके इकोनॉमिकल इंटरेस्ट और एजुकेशनल इंटरेस्ट को प्रमोट किए जाने की बात की जा रही है। मतलब सीधी सीधी बात ये की जा रही है कि समाज के अंदर ऐसे वर्ग जो कि पिछड़े हुए हैं उन्हें एजुकेशनली प्रमोट करना है, उन्हें अपॉर्चुनिटीज देनी है, इकोनॉमिकल रूप से उन्हें प्रमोट करना है। जैसे हम देखते हैं कि बहुत सारी गवर्नमेंट स्कीम्स बनाई जाती हैं, राज्य सरकार भी बनाती है, केंद्र सरकार भी बनाती है, तो सोसाइटी के इन सेक्शंस के लिए होती हैं, एस टीज के लिए होती हैं, एस सीज के लिए होती है, ओबीसीज के लिए होती है।
इसीलिए ये बात डीपीएसपी के अंदर भी कही गई है। जैसे भी आप जानते हैं कि हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि 2019 में आया था, उसके थ्रू ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन जनरल के अंदर जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लोग हैं उन्हें 10 प्रतिशत का आरक्षण दिया गया है। गवर्नमेंट जॉब के अंदर भी दिया जा रहा है। अब हम देखते हैं कि एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के अंदर भी दिया जा रहा है। तो ये बेसिकली कहाँ से किया जा रहा है? ये कहीं ना कहीं इसी चीज़ को प्रमोट करने की बात की जा रही है, कहीं ना कहीं इसी प्रिंसिपल से रिलेटेड है, इसी को ध्यान में रख के चीज़ें बनाई गई हैं। याद रखिएगा, हर चीज़ जब आप देखेंगे वो किसी ना किसी से जुड़ी ही होती है और यही बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें हो जाती है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल 47 काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये भी, तो भी स्टार में बना देता हूं ताकि आप याद रखें। Duty of the state to raise the level of nutrition and the standards of living and improve public health. पहले इसमें दो बातें की गई है। पहला ये कि राज्यों की ड्यूटी है कि लोगों का जो न्यूट्रिशन लेवल है और जो उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसको वो बढ़ाएं। न्यूट्रिशियस लेवल कैसे बढ़ा सकते हैं? स्टेट्स आपने देखा होगा मुफ्त में राशन देती है, बच्चों को फूड प्रोवाइड किया जाता है, इससे उनका न्यूट्रिशियस लेवल बढ़ता है। दूसरा, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसे बढ़ाया जाता है? कई तरह की स्कीम्स के थ्रू चीजें प्रोवाइड की जाती हैं, कई कमोडिटीज प्रोवाइड की जाती है, कई मटेरियलिस्टिक चीजें प्रोवाइड की जाती है, जिससे कि उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ता है। पर इसमें जो दूसरी चीज है, जो दूसरी चीज काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर जो बात की गई है प्रॉपरली, वो बात की गई पब्लिक हेल्थ को इंप्रूव करने की। देखिए इस आर्टिकल के अंदर भी की गई है कि जब लोगों को न्यूट्रिशियस फूड प्रोवाइड किया जाएगा तो उनकी हेल्थ इंप्रूव होगी। इसी आर्टिकल के अंदर जब आप दूसरा पॉइंट देखेंगे तो ये बात करता है prohibition consumption of intoxicated drinks and drugs that are engineers that are injurious to health. मतलब अगर स्टेट्स के अंदर, अगर राज्यों के अंदर, अगर देश के अंदर कुछ ऐसी चीजें मिल रही हैं जो कि इंटॉक्सिकेटेड हैं, जो हेल्थ के लिए इंजरियस हैं, तो उन्हें बैन करना चाहिए, लोगों को रोकना है इनका कंजम्पशन करने से। जैसे एग्जाम्पल की हम बात करें, जो भी गुटखा होता है, तंबाकू है, पान मसाला होता है, उसके ऊपर आप देखते हैं कि वार्निंग लिखी जाती है, वो इसी आर्टिकल को देखकर कहीं ना कहीं लिखी जाती है। दूसरी बात करेंगे कि हमारे देश में दो स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर अल्कोहल को बैन कर दिया गया, प्रोहिबिट है। वो क्यों करा है? वो डीपीएसपी को ध्यान में रख के ही किया गया है, बिकॉज डीपीएसपी बोल रहा है कि prohibits consumption of intoxicating drinks and drugs, ऐसी जो भी चीजें जो कि इंटॉक्सिकेटिंग है उन्हें प्रोहिबिट कर देना चाहिए, उन्हें बैन कर देना चाहिए। बट मैंने आपको बता दिया समस्या क्या है, DPSPs are not enforceable by court of law, इसलिए कुछ ही राज्य इसे फॉलो करते हैं, सारे इसे फॉलो करते नहीं हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बट आर्टिकल 47 इसी की बात करता है और ये सीधी सीधी बात करता है पब्लिक हेल्थ को इंप्रूव करने की, लोगों की हेल्थ पे बुरा असर ना पड़े, इसीलिए इन सारी चीजों को बैन करने की बात की गई है हमारे डीपीएसपी के आर्टिकल 47 में। आई होप ये चीजें आपको क्लियर हो रही होगी, बिकॉज एग्जामिनेशन में कई बार डायरेक्टली इन्हीं से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है।
आगे आर्टिकल 48 की बात करें, ये आर्टिकल भी काफी इंपॉर्टेंट है। ये कहता है the state shall endeavour to organise agriculture and animal husbandry on modern and scientific lines. ये सीधी बात करता है कि राज्यों का ये कर्तव्य है, सेंट्रल गवर्नमेंट का ये कर्तव्य है कि हमारे देश में जो एग्रीकल्चर है और जो एनिमल हस्बेंड्री है, पशुपालन किया जा रहा है या खेती की जा रही है, उसे साइंटिफिक मैनर से करना चाहिए, साइंटिफिक टेम्परामेंट को प्रोवाइड करना है, साइंटिफिक टेम्परामेंट को डेवलप करना है देश के अंदर। जैसे अगर देश में पशुपालन किया जा रहा है तो पशुपालन के अंदर नई नई प्रजातियों को लेकर आना है, ब्रीड्स को इंप्रूव करने की बात करनी है, स्कीम्स लेकर आनी है ताकि किसान भाई बहन जो है वो अपने पशु की ब्रीड्स को इंप्रूव कर सकें, उन्हें कम रेट के ऊपर चीजें प्रोवाइड करनी है। अच्छा पशुधन होगा देश के अंदर तो देश की उन्नति होगी। सीधी सीधी बात इसमें यही की गई है। और हमेशा मैं एक बात कहता हूं कि हरियाणा ने इसमें काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट किया है, इस आर्टिकल की अगर मैं बात करूं। दूसरी बात, इसमें एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने की भी बात की गई है कि एग्रीकल्चर के अंदर भी, खेती बाड़ी के अंदर भी हमें साइंटिफिक तरीके से खेती को करना है। जैसे आप देखते हैं कि नए तरह के बीज आ गए हैं, थ्रेशर्स की बात कर ली जाए, कई ऐसी टेक्नोलॉजीज आ गई जो कि नई है। सरकार नई टेक्नोलॉजी को लेकर सब्सिडीज प्रोवाइड करती है, कई तरह की स्कीम्स बनाई जाती है। सरकार फ्री में आप देखिएगा यूरिया प्रोवाइड किया जाता है, खाद प्रोवाइड करती है, बीज प्रोवाइड करती है। वो क्यों कर रही है? इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग ही कर रही है, बिकॉज आर्टिकल 48 यही बात तो कर रहा है। एग्रीकल्चर के अंदर और पशुपालन के अंदर हमें एक साइंटिफिक लाइन को डेवलप करना है। पुराने तरीके से अगर हम करते रहेंगे सारी चीजें तो फिर प्रोडक्शन उतना नहीं होगा। प्रोडक्शन बढ़ाना है तो साइंटिफिक तरीके से चीजों को लेकर आना ही पड़ेगा। इनहेंस अगर हमारे पास खाद होगी, इनहेंस्ड हमारे पास बीज होंगे, तो उससे कम जगह के अंदर भी हम ज्यादा खेती कर सकते हैं। और आर्टिकल 48 इसी की बात करता है। दूसरा इसमें एक और बात की गई है, prohibiting the slaughter of cows and calves and other milch and draught cattles. देखिए ऐसे एनिमल जो दुधारू पशु हैं, पर्टिकुलरली गाय की बात की गई है, काफ्स की बात की गई है, उनका स्लटर रोकना है, उन्हें मारना रोकना यहाँ पर है। तो सीधी सीधी बात यहाँ पर की गई है कि हमारी जो गाय है जिन्हें माँ का दर्जा भी देते हैं, जो अदर पशु है, जो काफ्स है, जो मिल्च एनिमल्स है, मिल्च एनिमल्स का क्या मतलब होता है? ऐसे पशु जो दूध देते हैं, दुधारू पशु, उन्हें पर्टिकुलरली मारना नहीं है, उनके स्लटर के ऊपर आपको रोक लगानी है। सीधी सीधी बात यहां पर कही गई है। सॉरी, ऐसा इसलिए कहा गया है ताकि ये जो पशु होते हैं इनका कह सकते हैं कि जो डेवलप जिस तरीके से पशु किया जाता है उसी तरीके से हमारे देश की तरक्की होती है। अगर हमारे देश में पशुधन बहुत अच्छा होगा, ध्यान से सुनिएगा, पशुधन बहुत अच्छा होगा तो हम तरक्की करते जाएंगे, बिकॉज हमारा देश की पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है। कई ऐसी चीजें हैं जिसके लिए हम अपने देश के पशुधन पे डिपेंड है। जैसे मिल्क की बात कर ली जाए, अभी लंपी वायरस के अंदर हमने देखा था कि बहुत सारी गायों की मृत्यु हो गई थी, पर्टिकुलरली मैं राजस्थान की बात करूंगा।
अब गायों की मृत्यु होने के बाद आप देखिएगा कि दूध के प्राइसेस बढ़ गए थे। क्यों बढ़ गए थे? बिकॉज प्रोडक्शन नहीं हो रहा था, प्रोडक्शन कम हो गया था। और सिर्फ इन पशुओं से हम सिर्फ दूध पे डिपेंड नहीं करते हैं, दूध के अलावा बहुत सारी चीजें होती हैं, मिल्क प्रोडक्ट्स बहुत सारे होते हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे गाय का जो गोबर होता है उससे जो उपले बनाए जाते हैं उसको आप उपयोग भी लोग ईंधन के रूप में करते हैं आज गांव के अंदर, जिससे हमारा एनवायरनमेंट भी पॉल्यूट नहीं होता है। इसीलिए ये सारी चीजें दे के रखी है। अगर कोई भी डीपीएसपी लेकर आया गया है उसका एक मीनिंग होता है, उसका एक मतलब होता है, आपको बस उस मतलब को समझना होता है, है ना। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं। आगे हम बात करें आर्टिकल 48 ए। आर्टिकल 48 ए को भी अडॉप्ट किया गया है यहाँ पर forty second constitution amendment act 1976 के थ्रू। याद रखिएगा ये बात करता है protection and improvement of the environment and safeguarding of the forest and wild life. सीधी सीधी बात की गई है कि अपने देश का जो एनवायरनमेंट है उसे आपको सेव करना है, वाइल्ड लाइफ को सिक्योर करना है। इसको लेकर कई सारे कड़े कानून बनाए गए हैं। जैसे बात की जाए यहाँ पर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो कि 1972 के अंदर बना दिया गया था, पहले ही बना दिया गया था। ये क्यों बनाए जाते हैं? ताकि हमारे देश की जो वाइल्ड लाइफ है, जो फॉरेस्ट है, उसे प्रोटेक्ट किया जा सके। नेचर के लिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे हमारे देश में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। प्रोजेक्ट टाइगर जिस समय शुरू किया तो उस समय टाइगर्स की संख्या काफ़ी कम थी, बट आप आज देखिए आज काफ़ी ज़्यादा है। तो ये चीज़ें जब की जाती हैं, इस तरह के कानून बनाए जाते हैं, जब डीपीएसपी के अंदर इन चीज़ों को इंक्लूड किया गया तो इसके पीछे एक विजन था। उस विजन को फुलफिल करने के लिए ही इन डीपीएसपी को ऐड किया गया था। और वो विजन क्या है? वो विजन है वेलफेयर स्टेट। तो याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है, ये है हमारा आर्टिकल 48। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं article 49, the state shall protect every monument और प्लेस ऑफ आर्टिस्टिक और हिस्टोरिकल इंटरेस्ट। ये राज्यों का कर्तव्य है कि जितने भी प्लेसेस हैं जो कि मॉन्यूमेंट है, हमारी ऐतिहासिक इमारतें हैं, उन्हें प्रोटेक्ट करना है। लोग उन्हें खराब ना करें, लोग किसी भी तरीके से उन्हें बर्बाद ना करें, उन्हें किसी भी तरीके का नुकसान ना हो, इसका ध्यान राज्यों को रखना है, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी रखना है और इसको लेकर वो कानून भी बना सकती हैं। देखिए किसी भी राज्य की या किसी भी मैं देश की बात करूं, हमारे देश के जो मॉन्यूमेंट्स होते हैं, जो हिस्टोरिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, या सीधी सीधी बात की जो स्मारकें होती है, वो हमारे देश की एक ऐतिहासिक धरोहर हैं और उन्हें संजो के रखना हमारे देश की जिम्मेदारी है। बिकॉज हमारे कल्चर के ऊपर हमें गर्व होना चाहिए और उस कल्चर को खराब कर दिया जाए वो चीज़ ठीक नहीं है। दैट्स वाई इन्हें प्रोटेक्ट करना, जो कि आर्टिस्टिक एंड हिस्टोरिक इंपॉर्टेंस के प्लेसेस हैं, ऑब्जेक्ट हैं, उन्हें सही तरीके से प्रोटेक्ट करके रखना ये जिम्मेदारी होती है और यही बात कही गई है आर्टिकल 49 के अंदर। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल की बात करें। आर्टिकल 50 बात करता है the state shall take steps to separate judiciary from the executive in the public service of the state. देखिए जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से अलग करने की बात की जा रही है, इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। अगर मैं बात करूं अंग्रेजों के जमाने की, मतलब 1947 की बात की जाए तो 1920 के अंदर आप देखेंगे।
कि कलेक्टर साहब जो होते थे उस समय की बात की जाए, कलेक्टर, अब तो कलेक्टर जैसी पोस्ट नहीं होती है, उस समय जो रेवेन्यू कलेक्ट करते थे तो कलेक्टर साहब जो होते थे उनके पास जुडिशियल पावर्स भी होते थे। मतलब कोई अगर मुकदमा आया है तो वो सेम मुकदमा कलेक्टर साहब उस मुकदमे के ऊपर अपना फैसला भी सुना देते थे, अपना आदेश भी दे देते थे। मतलब उनके पास दोनों पावर्स होते हैं। यहाँ पर उनके पास मजिस्ट्रियल पावर भी हो रहे थे और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर भी हो रहे थे, जो कि बहुत ज्यादा गलत था। इन दोनों पावर्स को सेपरेट करने की बात की गई आर्टिकल 50 के अंदर। जैसे आज अगर आप देखें तो हमारे देश में एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो सर्विसेज होती है, जैसे मैं बात करूं आईएएस की बात की जाए, आईपीएस की बात की जाए, उसके लिए एक अलग एग्जाम देनी पड़ती है, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन देना पड़ता है, उसके थ्रू ये सर्विसेज मिलती है। और दूसरी तरफ अगर आपको जुडिशरी में जाना है, जज बनना है, तो हमारे देश में जुडिशियल एग्जाम्स होती है। तो दोनों का जॉब अलग अलग होता है, दोनों के पावर्स को सेपरेट कर दिया गया है। ये किसके द्वारा किया गया? ये आर्टिकल 50 के द्वारा किया गया है। याद रखिएगा, आजादी के बाद सबसे पहले इसी को इंप्लीमेंट किया गया था। ये काफी इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 50 याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे, नेक्स्ट है हमारा आर्टिकल 51, अंतिम आर्टिकल है। ये बात करता है promotion of international peace and security की। देखिए क्वेश्चन इससे इनडायरेक्टली पूछा गया था। क्वेश्चन ये था कि कौन सा आर्टिकल फॉरेन अफेयर्स की बात करता है, इंडिया की फॉरेन पॉलिसी की बात कौन सा आर्टिकल करता है। तो आर्टिकल 51 बात करता है इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी की। इसमें मेजर चार चीजें देखिए रखी है, चारों को हम ठीक से समझते हैं, चारों ही काफी इंपॉर्टेंट है। पहला है promotion, promote international peace and security. हमें इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी को प्रमोट करना है, कोई भी ऐसा काम नहीं करना है कि हम किसी दूसरे देश को प्रोवोक कर रहे हैं, युद्ध के लिए भड़का रहे हैं, या हम अपने देश के पीस को भंग कर रहे हैं, सिक्योरिटी को ब्रिज कर रहे हैं किसी दूसरे देश की आगे रह के। ये उसकी बात की गई है क्योंकि हमें पीस पे ज्यादा कायम रहना है, शांति पे ज्यादा कायम रहना है। दूसरा, maintain just and honourable relations between the nations. किसी दूसरे देश के साथ हमारे जो रिलेशंस होने चाहिए वो सही होने चाहिए, एक ऑनरेबल रिलेशंस हमको मेंटेन करके रखना है, बिकॉज जितनी कंट्रीज के साथ आपके रिलेशन सही होंगे उतने ज्यादा ताकतवर आज आप होते। एग्जाम्पल आप देख भी रहे हैं कि हमारे देश ने जितने देशों के साथ हमारी दोस्ती है, आप देख रहे हैं कि धीरे धीरे इंडिया की पोजीशन इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर लगातार मजबूत होती जा रही है। ये आर्टिकल उसी की बात करता है। इसके बाद foster respect and international laws and treaty obligations in the dealing of the organised people with and one other. देखिए सीधी सीधी बात की जा रही है कि अगर आपने किसी दूसरे देश के साथ कोई ट्रेटी साइन की है, कोई एग्रीमेंट साइन किया है, मान लीजिए हमने आ, इंडिया ने कनाडा के साथ कोई एग्रीमेंट साइन किया है, उस एग्रीमेंट के ऊपर हमें टिके रहना है, एग्रीमेंट को तोड़ना नहीं है, ये चीजें हमको नहीं करनी ताकि उस देश के साथ हमारी दुश्मनी हो जाए, ये काम आपको नहीं करना है। इंटरनेशनल लॉज को भी आपको मानना है। मान लीजिए कि हमारा देश बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन सीधी सीधी बात करते हैं, W T O world trade organisation का इंडिया मेंबर है। अब डब्ल्यू टी ओ ने कोई रूल बनाया है जो कि इंटरनेशनल लॉ है, जो पूरी दुनिया के लिए, तो हमें उस लॉ को फॉलो करना है, हम उसे तोड़ नहीं सकते। अगर तोड़ देंगे तो हम पूरी दुनिया से अलग थलग हो जाएंगे, ये चीज हमें नहीं करनी है, इसी की बात की गई है। इसके बाद encourage settlement of international dispute by arbitration. अगर कोई इंटरनेशनल डिस्प्यूट हो रहा है तो उसे शांति से सुलझाइए। युद्ध जो है वो पहला तरीका नहीं होना चाहिए, सिर्फ युद्ध भी तरीका नहीं होना चाहिए। सीधी बात यहां पर की गई है, आपस में बैठ के शांति से उस मुद्दे को आपको सुलझाने का प्रयास करना है, ना कि सीधे लड़ाई के मैदान में कूद जाना है। सीधी बात यहां पर इसकी की गई है। तो आर्टिकल 51 इन सारी चीजों की बात यहां पर करता है। तो याद रखिएगा, यहां पर हमने देखा है कि जो आर्टिकल्स थे उन आर्टिकल्स के बारे में हमने जान लिया है, जो आर्टिकल्स इंट्रोड्यूस किए गए हैं पार्ट 4 के अंदर उसके बारे में भी हमने जाना है। और 76 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1940 1976 के द्वारा जो चीजें जोड़ी गई थी उसके बारे में भी मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। पूरा लेक्चर था जिसके बारे में हमने जाना है। I hope आपको चीजें बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, क्योंकि डीपीएसपी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर इस टॉपिक से क्वेश्चन आए हैं, डायरेक्टली क्वेश्चंस भी आते हैं, इनडायरेक्टली क्वेश्चंस भी आते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि हर प्रश्न का जवाब आपको सही तरीके से देना है, ताकि एग्जामिनेशन के अंदर आप कोई भी क्वेश्चन गलत करके ना आए। तो चलिए आज हमने टॉपिक कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट लेक्चर में ऐसा ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक को कंप्लीट करेंगे, कुछ एमसीक्यूज भी हम करेंगे। आप सभी अपना ध्यान रखिए, मेहनत करते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।